Hello students, welcome back. आज हम फिफ्थ स्टैंडर्ड का कविता, मराठी की कविता, फिफ्थ कविता Darao Darao, इस कविता का नोट्स डिस्कस करेंगे। यहाँ पर नोट्स है हमारी, यहाँ पर शब्दार्थ दिया गया है। शब्दार्थ का मतलब होता है मीनिंग्स। तो चलिए पहले यहाँ देखते हैं। तालाब, तालाब का मतलब होता है तड़े यानी पॉन्ड। तालाब का मतलब होता है तड़े, पॉन्ड। आमुची, आमची यानी कि आवर्स, आवर्स। नाव, होड़ी। नाव का मतलब होता है होड़ी, अ बोट, यानी जो छोटी सी बोट होती है उसे होड़ी कहते हैं। और नाव भी। आनिक, आनिक का मतलब है आनी यानी एंड। बटबटीत यानी मोठाले डोळे, बिग आईज, जो बड़ी बड़ी आंखें होती है उसे बटबटीत कहते हैं। गाठाचा, यहाँ पर है गाठाचा पहुंचला यानी रीच। गाठाचा का मतलब है पहुंचला, रीच यानी पहुंच जाना। खालील पद उतारा वाचून त्याखाली दिलेल्या कृती पूर्ण करा, यानी अब यहाँ पर कृति पूर्ण करना है। जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं इस पोएम का पैसेज दिया है, Darao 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 टिल आणि थांबवा Darao Darao, यानी होल पोएम है। सो इस पूरे होल पोएम से हमें यहाँ पर, अ, क्या करना है, कृति को कंप्लीट करना है। यहाँ पर कुछ इनकम्प्लीट बॉक्सेस है उसे कंप्लीट करना है इस पोएम को अच्छे से पढ़कर और समझकर। सो यहाँ पर देखते हैं कृति एक, आकृति पूर्ण करा। यहाँ पर आकृति दी जाती है और उसे कंप्लीट करना है। तो पहला आया है फर्स्ट, बेडकाचे डोळे। बेडकाचे डोळे कैसे है, बटबटीत, यानी बेडकाचे डोळे कैसे, बटबटीत यानी बड़ी बड़ी। तुडुंब भरलेला, तुडुंब भरलेला तालाब, यानी तालाब कैसा है, बिल्कुल भरा हुआ है। धो धो पडणारा, धो धो पडणारा यानी पाउस, पाउस कैसा गिरा है, बहुत ज्यादा, तो उसे धो धो पडणारा पाउस का है। विचित्र दिसणारा, विचित्र दिसणारा यानी कि एकदम अलग दिखते, जो एकदम अलग और डिफरेंट दिखते हैं, विचित्र, उसे बेडूक। कौन दिखा था, बेडूक दिख रहा था, यानी बिल्कुल अलग सा। सुरू होणारी नाव, क्या होने वाला है स्टार्ट, नाव। कृति दो, एका वाक्यात उत्तरे लिहा, यानी कि कृति दो क्या बताया है, कृति दो अ, एका वाक्यात उत्तरे लिहा, यानी आंसर इन वन सेंटेंस, एक ही सेंटेंस में हमें आंसर को लिखना है। तो क्वेश्चन वन क्या बताया है, Darao Darao आवाज कोण करतो। क्वेश्चन वन, Darao Darao आवाज कोण करतो, यानी कि जो Darao Darao आवाज है वो कौन कर रहा है। उत्तर, Darao Darao आवाज बेडूक करतो। Darao Darao आवाज बेडूक करतो। बेडूक कौन है यहाँ पर, फ्रॉग है।
क्वेश्चन टू, तलाव का भरला? तलाव का भरला? उत्तर, धो धो पाऊस पडल्यामुळे तलाव भरला आहे। धो धो पाऊस पडल्यामुळे तलाव भरला आहे, यानी कई ज़्यादा बारिश होने के बाद जो तालाब है वो पूरे तरीके से भर गया है। बेडकाचे डोळे कसे आहेत? क्वेश्चन थ्री, बेडकाचे डोळे कसे आहेत? यानी बेडूक के जो है डोळे, यानी उसकी आंख जो है वो कैसी है? उत्तर, बेडकाचे डोळे बटबटीत आहे। बेडकाचे डोळे बटबटीत आहे, यानी कि उसकी आंखें जो है वो बहुत बड़ी बड़ी है। तो बड़ी बड़ी यानी बिग आई, बटबटीत, तो ये इसका मीनिंग है बटबटीत का, यानी बिग आई। अब यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन है, कोणा कोणाचा काल पत्ता नव्हता? कोणाचा काल पत्ता नव्हता? उत्तर, बेडकाचा काल पत्ता नव्हता, यानी किसका एड्रेस नहीं पता था, तो बेडकाचा काल पत्ता नव्हता। फिफ्थ, अब आगे बढ़ते, मुलगी बेडकाला कोणता सल्ला देते, यानी वो उसको क्या बोलती है? उत्तर, मुलगी बेडकाला छत्री घेऊन त्याच्या गावाला जायचा सल्ला देते। यहाँ पर ये जो लड़की होती है वो क्या बोलती है, मुलगी, यानी मुलगी बेडकाला छत्री घेऊन त्याच्या गावाला जायला सल्ला देते, यानी वो मुलगी जो लड़की होती है तालाब के पास, वो इस बेडूक को यानी इस फ्रॉक को क्या बोलती है कि छतरी ले और अपने गांव चला जा। कृति दो, आ जोड़िया जुड़वा, यानी कि मैच द फॉलोइंग है। तो पहले यहाँ पर क्या दिया है, क्वेश्चन है, अ गट अ गट है और ब गट है, यानी कि अ कॉलम और ब कॉलम है और बीच में यहाँ पर उत्तर दिया है इसका। फर्स्ट, जोराचा पाऊस, बटबटीत डोळे, धोधो पाऊस, गाठा आपुला गाव या तुडुंब भरला तलाव। बेडकाचे डोळे, मोठे डोळे, धोधो पाऊस, बटबटीत डोळे, गाठा आपुला गाव या तुडुंब भरला गाव। पूर्ण भरलेला तलाव, गाठा आपुला गाव, स्वच्छ गावी परत जा, तुडुंब भरला तलाव। तो यहाँ पर ये क्या था क्वेश्चन और ये था हमारा आन ब कॉलम और अ कॉलम और बीच में उत्तर दिया है। तो जोराचा पाऊस, धो धो पाऊस, यहाँ पर आंसर है तो बिल्कुल इसके सामने लिखेंगे धो धो पाऊस, जोराचा पाऊस, धो धो पाऊस। बेडकाचे मोठे डोळे, बटबटीत डोळे, बेडकाचे मोठे डोळे, बटबटीत डोळे। पूर्ण भरलेला तलाव, तुडुंब भरलेला तलाव। पूर्ण भरलेला तलाव कैसा है, तुडुंब भरलेला तलाव।
स्वतःच्या गावी परत जा, जा गाठा आपुला जा। तो आप डायरेक्ट आंसर अब हम देखेंगे। जोराचा पाऊस, धोधो पाऊस, यानी जोर की कैसी बात हो रही, बारिश हो रही थी, धोधो हो रही थी। बेडकाचे मोठे डोळे, बेडके बेडकाचे मोठे डोळे यानी बेडूक के कैसे डोळे थे, बड़े बड़े बटबटी डोळे। पूर्ण भरलेला तलाव, तुडुंब भरला तलाव। स्वतःच्या गावी परत जा, जा गाठा आपुला गाव, यानी अपने खुद के गांव जा। कृति दो ई समानार्थी शब्द लिहा। सो समानार्थी शब्द क्या है? तालाब, तळे, नाव, होडी, डोळे, नयन, फार, जास्त। सो समानार्थी शब्द को इंग्लिश में कहते हैं सिमिलर वर्ड्स। सो स्टूडेंट समानार्थी शब्द क्या होता है? सिमिलर वर्ड्स होता है, यानी कि सेम सेम वर्ड्स होते हैं। यहाँ पर एक वर्ड दिया है और जिसे यहाँ पर तालाब है तो इसका आंसर आया तळे। तो ऐसे ही कई सारे अलग अलग वर्ड भी है और उनका हर अलग अलग वर्ड्स का मीन होता है तालाब। तो तालाब तळे, नाव होडी, डोळे नयन, फार जास्त। कृति दो ई विरुद्धार्थी शब्द लिहा। विरुद्धार्थी शब्द क्या है? अपोजिट वर्ड। अपोजिट वर्ड्स बिल्कुल उल्टा होता है। तुमच्या, आमच्या, काल, आज, विचित्र, सुंदर। तो ये क्या है? विरुद्धार्थी शब्द। कृति तीन स्वमत प्रश्न। स्वमत प्रश्न क्या है? यानी यहाँ पर आंसर हमें अपने ओन वर्ड्स में लिखना है। तो फर्स्ट, पाऊस या विषयावर दोन तीन वाक्य लिहा। यानी पाऊस इस टॉपिक के ऊपर हमें दोन तीन सेंटेंस में लिखना है। तो उत्तर, पाऊस आल्यावर आम्हाला खूप आनंद होतो। आम्हाला पावसात नाचायला आवडते। पावसामुळे झाडे टवटवीत होतात, सर्वांना पाणी मिळते। पावसामुळे सगळीकडे रम्य वातावरण तयार होते। तो पाऊस आल्यावर आम्हाला खूप आनंद होते, यानी कि पाऊस जब आती है तो सब खुशी से झूलते, यानी सब खुश हो जाते हैं। एनिमल से लेके बर्ड्स सारे हम ह्यूमन बींग्स भी खुश हो जाते हैं क्योंकि ठंडक आ जाती है। आम्हाला पावसात नाचायला आवडते और बच्चों को ज़्यादा नहाना पसंद है बारिश में। पावसामुळे झाडे टवटवीत होतात, झाडे जो है वो टवटवीत यानी गीले हो जाते हैं, एकदम डार्क हो जाते हैं। सर्वांना पाणी मिळते, हर एक को पानी मिलता है। पावसामुळे सगळीकडे रम्य वातावरण तयार होते। पाऊस से पाऊस के साथ यानी रम्य वातावरण यानी एनवायरनमेंट जो है वो बहुत एकदम सुगंधित हो जाता है। जैसे बारिश गिरती है, जब वो मिट्टी की खुशबू आती है तो रम्य वातावरण हो जाता है, एकदम ठंडा और खुशबूदार हो जाता है।
यानी कि बिल्कुल कूल वातावरण रहता है। सेकंड, तुम्ही कधी पाण्यातून प्रवास केला आहे या त्यावेळी कसे वाटले? यानी कभी आपने पानी के पानी वाला प्रवास किया है, यानी कभी बोट में बैठा है, तो उसका हमें यहाँ पर क्या लिखना है? आंसर, यानी एक्सपीरियंस बताना है। उत्तर, आम्ही गावाला गेल्यावर एकदा होडीत बसलो होतो। नदीच्या पाण्यावर होडीत बसल्यावर खूप मजा आली। पाण्याच्या लाटा होडीवर आडत होत्या। नदीचे पाणी आमच्या अंगावर उडत होते। थोडी भीती वाटत होती, परंतु खूप मजा आली। आम्ही गावाला गेल्यावर एकदा होडीत बसलो, यानी जब हम गांव गए थे तो वहाँ पर हम होड़ी में बैठे थे, यानी कि नाव में बैठे थे। होड़ी नाव यानी कि छोटी सी बोट होती है उसमें। और नदीच्या पाण्यावर होडीत बसल्यावर खूप मजा होते। जो नदी के पानी में बोट में होते तो बहुत मजा आती है। पाण्याच्या लाटा होडीवर आडत होत्या, यानी पानी का जो लाटा होती है, लाटा का मतलब होता है वेव्स, जो वेव्स पड़ती है शिप बोट के ऊपर तो उसमें बहुत मजा आती है। नदीचे पानी आमच्या अंगावर उडत होते और नदी का पानी जो है वो हमारे ऊपर उड़ रहा था। थोडी भीती वाटत होती परंतु खूप मजा आली। भीती यानी थोड़ा सा डर लग रहा था, पर फिर भी हमें बहुत मजा आ रही थी। सो ये था experience. So students, now we are done with the chapter discussing the notes of Darao Darao. And students, इस पोयम का यानी इस कविता डराव डराव का जो एक्सप्लेनेशन है बहुत अच्छे तरीके से इसका एक्सप्लेनेशन हुआ है, इजीली, इजी मीनिंग के साथ। सो स्टूडेंट्स, आप इसका एक्सप्लेनेशन जाके हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, हमारी प्लेलिस्ट में आपको इजीली मिल जाएगा। So students, now we are done with note discussion. Hope you like this video. Subscribe to our channel, like, share and comment. Share with your friends and with your classmates. And dear students, don't forget to check our playlist. Till then, take care. Thank you.